Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल Jrtutorials में। तो दोस्तों आज अगेन आपके सामने one of the most beautiful science का लेक्चर वीडियो में लेकर आ गया हूं। और आज के दिन अगेन जो हमने टेंथ स्टैंडर्ड के लिए नया बैच का साइंस टू का पहला चैप्टर की शुरुआत ऑलरेडी की थी, जिसका नाम है दोस्तों Heredity and Evolution. इस चैप्टर का हम लेकर आ गए हैं लेक्चर नंबर फोर। चौथा लेक्चर आज देखने वाले हैं, बहुत मजेदार लेक्चर होने वाले हैं। पहली बात तो यह है क्योंकि आज के दिन जो हमने स्टार्ट किया था ना एविडेंसेस ऑफ Evolution, ये आज कंप्लीट हो जाएगा। मतलब Evolution का जो पार्ट है वो आज कंप्लीट हो जाएगा। फिर उसके बाद जो अगला लेक्चर आएगा वो और ज्यादा मजेदार होगा, क्योंकि उसमें हम लोग डार्विन्स का थियरी पढ़ेंगे जो कि एक स्टोरी है। वो स्टोरी आपको जरूर सुनाऊंगा। जिन्होंने हमारा पिछले साल वाला लेक्चर वीडियोस देखे, आपको मैं बता दूं कि यार ऑलरेडी हमारा science one, science two, maths one, maths two, English grammar and social studies पूरा कंप्लीटेड है। तो आप लोग वहां से भी पढ़ाई कर सकते हो। हमारे व्हाइट बोर्ड वाले वीडियोस पहले से ही सब प्रेजेंट है। अच्छे तरीके से आगे बढ़ते रहो, पढ़ाई करते रहो। और जो नया बैच है उसके वीडियोस भी कंटिन्यूस आ रहे हैं। सही समय पे आपका सिलेबस वापस से कंप्लीट भी फिर से एक बार और हो जाएगा। टेंशन लेने की जरूरत नहीं, हम है आपके लिए कंटिन्यूस मेहनत कर रहे हैं। बस आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि हमारे वीडियो जब आप देखते हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करो और अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। बताओ यार सबको हमारे Jrtutorials के बारे में इंफॉर्मेशन होनी चाहिए, ठीक है। और एक और चीज, सोशल मीडिया पे अगर मुझसे आप जुड़ना चाहते हो तो प्लीज मुझे Instagram पे फॉलो कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, या फिर डायरेक्टली इंस्टा पे मेरा नाम Rahul Jaiswal को सर्च करोगे तो मेरा नाम आपको मिल जाएगा। मेरा फोटो डीपी में लगा होगा, तो प्लीज मुझे फॉलो कर लेना ताकि आप मुझे मैसेज कर सको, डीएम कर सको और मुझे मेंशन कर सको, ठीक है। चलिए वो सब बातें होती रहेगी। आ जाते हैं टॉपिक के ऊपर। तो सबसे पहले जैसे मैंने आपको बताया कि प्रीवियस लेक्चर्स हमारा कंटिन्यूस चल रहा है यहाँ पे, और प्रीवियस लेक्चर में हमने एविडेंसेस ऑफ Evolution स्टार्ट किया था, ये टॉपिक हमने स्टार्ट किया था। और मैं आपको बताना चाहूंगा कि ये टॉपिक में हमने ऑलरेडी मॉर्फोलॉजिकल एविडेंस कंप्लीट कराया था। बाहर से दिखने वाले जो भी कैरेक्टर्स होते हैं उसको मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स बोलते हैं। तो मॉर्फोलॉजिकल एविडेंसेस क्या होते हैं वो हमने कंप्लीट कराया था। Anatomical evidence that is the structure of the body, ये हमने कंप्लीट कराया था। वेस्टिजियल ऑर्गन्स आपको बताया था कौन कौन से ऐसे ऑर्गन होते हैं जिसका हमें कोई यूज नहीं है, ये हमने कंप्लीट करा दिया था। और आज जो बचे हुए तीन है, that is सबसे पहला अगर मैं बात करूं पढ़ने वाले हम लोग पैलेंटोलॉजिकल एविडेंस क्या होता है, कनेक्टिंग लिंक क्या होता है, और उसके बाद एम्ब्रियोलॉजिकल एविडेंस। ये तीन जो एविडेंसेस बचे हुए इसको एकदम बारीकी से देखेंगे, एकदम एक एक चीज आपको बताऊंगा कि क्या होता है क्या नहीं होता है। ये आपको वीडियो बस एंड तक देखना है। छोटा वीडियो होगा क्योंकि सिर्फ तीन ही टॉपिक पढ़ना है, लेकिन ये इफेक्टिव इतना होगा कि अगर आप ये पढ़ लेते हो तो ये टॉपिक जो पूछता है हमेशा एग्जाम में पूछा जाता है, that is evidences of evolution, ये आपका परफेक्ट क्लियर हो जाएगा। तो ध्यान से देख लेना। चलिए शुरुआत करते हैं वीडियो की। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं दोस्तों, हम लोग पढ़ने जा रहे हैं पैलेंटोलॉजिकल एविडेंस। आज का सबसे पहला टॉपिक है पैलेंटोलॉजिकल एविडेंस। अब ये होता क्या है, तो सबसे पहले मैं बताऊं कि देखो मैंने आपको एक स्टोरी बताया था। स्टोरी मतलब सच है कहीं ना कहीं कि हमारा जो पृथ्वी का फॉर्मेशन हुआ था, तो पृथ्वी जब आग का गोला था तो उसके बाद बारिश हुआ, ओशियंस बने, फिर ऑर्गेनिजम्स आया, प्रोटिस्टा आया, उसके बाद धीरे धीरे करके एल्गी एंड ऐसे कई से ऑर्गेनिजम्स बनते गए, यूनिसेलुलर से मल्टीसेलुलर बने, सिंपल ऑर्गेनिज्म से कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिज्म बनते गए, और ऐसे ऐसे हमारा जो जनरेशन बाय जनरेशन तीन सौ से साढ़े तीन सौ करोड़ साल लग गए वो होने के लिए। अब एक समय ऐसा भी आया था हमारे पृथ्वी के ऊपर, मैं आपको बताना चाहूंगा कि हमारा पृथ्वी जो है ना पूरा एक्सटिंक्ट हो गया था, मतलब पूरे पृथ्वी के ऊपर जो ऑर्गेनिज्म है लगभग एक्सटिंक्ट हो गए थे। हुआ क्या था, जैसा कि आप एक स्टोरी अगर आपने सुना होगा कि पृथ्वी के ऊपर जिंदगी बहुत अच्छी चल रही थी, उस टाइम पे डायनासोर का जमाना हुआ करता था। अगर आपको याद आ रहा होगा तो उस टाइम पे हमारे पृथ्वी के ऊपर डायनासोर जैसे बड़े बड़े जानवर का राज चलता था। इंसान नहीं थे उस टाइम पे, इंसान हमारे पृथ्वी के ऊपर नहीं आए थे उस टाइम पे, तो सिर्फ डायनासोर हुआ करते थे। डायनासोर जैसे और भी छोटे बड़े छोटे छोटे ऑर्गेनिजम्स, प्लांट्स हुआ करते थे, आ, समुद्र में मछलियां होती होंगी, ऐसे कई सारे मिलजुल के ऑर्गेनिजम्स रहते थे, ठीक है। चाहे वो आ, आ, बोल सकते हो अमीबा होते होंगे, चाहे वो बड़े बड़े जानवर जैसे कि रेप्टाइल्स होते होंगे, चाहे वो खूंखार जानवर होते जैसे डायनासोर हुआ करते थे। तो ये सभी जानवर थे मिला जुला के। अब कहने की बात यह है कि एक समय आया कि हमारे पृथ्वी के ऊपर एक एस्ट्रॉइड गिरा। ये आप जानते होंगे, ये स्टोरी है कि सच बात है। हमारे पृथ्वी के ऊपर एक एस्टेरॉइड, एस्टेरॉइड क्या होता है, पत्थर का टुकड़ा जो स्पेस में होता है, लेकिन वो उतना सा नहीं होता है, वो एक एक प्लैनेट के बराबर होता है। वो इतने बड़े बड़े एस्टेरॉइड्स होते हैं, जब वो पृथ्वी के ऊपर गिरा, टकराया, तो इतना बड़ा एक्सप्लोजन हुआ कि उसके वजह से एक प्रलय जैसा हमारे पृथ्वी के ऊपर आ गया। करेक्ट है, पृथ्वी के ऊपर, अर्थ के ऊपर एक एकदम भयंकर प्रलय आ गया, मतलब आग का गोला बारिश बन के गिर रहा था। जैसे आपने वो मूवी में देखा होगा, 2012 करके एक मूवी थी, फॉरेन मूवी, तो उसमें कैसे आग का गोला गिर रहा होता है, वैसे बड़े बड़े टुकड़े पत्थर के आग के गोले के फॉर्म में गिर रहे होते हैं। और जिसकी वजह से इतना भयंकर एक्सप्लोजन जब हुआ ना, तो एक्सप्लोजन होने की वजह से क्या होगा, बहुत सारे हार्मफुल गैसेस निकलेंगे, जिसकी वजह से पूरा का पूरा वातावरण जो है ना वो इतना खतरनाक हो गया, गैस के बादल बन गए, वर्षा होने लगी, और पूरा मतलब एक ही बार बोलते हैं ना पूरा सुनामी जैसा हाल हो गया। मतलब सुनामी भी आ गया क्योंकि ओशंस बन चुके थे, तो सुनामी जैसा हाल हुआ, सुनामी भी आया, कहीं पे आग गिरे, तो ये सभी चीज के वजह से ना जो उसके ऊपर पृथ्वी के ऊपर उस समय पे जो जीव जंतु रह रहे थे ना, उनको बहुत नुकसान हुआ। वो क्या हुए, वो लोग हो गए बरीड इन द सॉइल. मतलब देखो अब सुनामी आ रहा है तो पानी उसको बहा के लेके जाएगा, कुछ पानी उसके ऊपर ओवरलोड हो जाएगा। जैसे कहीं पे भी आपने सुनामी देखा होगा तो प्रलय इतना खतरनाक आता है कि पूरा का पूरा जो भी इंसान होते हैं या फिर जो भी घर गृहस्थी होता है वो सब दब जाता है, जमीन के अंदर दफना हो जाता है या फिर पानी के दबाव में नीचे गहराई में चला जाता है। तो सेम उसी प्रकार ऐसा हुआ कि मोस्ट ऑफ द जितने बड़े बड़े ऑर्गेनिज्म थे, जैसे डायनासोर्स थे, डायनासोर्स जैसे अलग अलग प्रजाति वाले जो जानवर थे, बड़े बड़े प्लांट्स थे, वो सब के सब मारे गए थे। इसीलिए डायनासोर, एक भी डायनासोर नहीं बचा, एक्सटिंक्ट हो गए। नहीं तो आज के डेट में भी डायनासोर होते हैं ना, अगर आप इमेजिन करोगे, हम लोग खाली बोलते हैं कि डायनासोर हो है, लेकिन उस चीज की वजह से, मतलब हमको कैसे मालूम कि डायनासोर है? पहली बात तो ये भी सवाल उठता है ना कि डायनासोर थे उस जमाने में, ये हमको कैसे पता? क्योंकि सबूत मिला, और वही सबूत को कहा जाता है पैलेंटोलॉजिकल एविडेंस। एविडेंस मतलब क्या है? सबूत है। तो पैलेंटोलॉजिकल एविडेंस मिला है तब हम मानते हैं कि उस समय पे ये जानवर हुआ करता था, ये ऐसे प्लांट्स हुआ करते थे। तो ये सबूत को ही बोलते हैं हम लोग पैलेंटोलॉजिकल एविडेंस। तो हुआ ये कि जब जानवर दफन हो गए तो अंदर बरीड हो गए। बरीड होने के बाद क्या हुआ, आज के डेट में जब साइंटिस्ट उसकी खुदाई करते हैं तो क्या मिलता है हमें? कंकाल मिलता है, फॉसिल्स मिलते हैं। एंड यही चीज होता है पैलेंटोलॉजिकल एविडेंस। ध्यान से सुनना, एक एक करके एक्सप्लेन करूंगा। ओवरऑल ओवरव्यू तो समझ में आ गया होगा पैलेंटोलॉजिकल एविडेंस क्या होता है, लेकिन बारीकी से समझेंगे सिलेबस पॉइंट ऑफ व्यू, ठीक है।
देखो जैसे मैंने बोला लार्ज नंबर ऑफ ऑर्गेनिज्म, ध्यान से सुनना बच्चों लोग, क्या बोल रहा हूं मैं कि large number of organisms get buried inside the earth. पृथ्वी के अंदर, पृथ्वी के जमीन के लेयर के अंदर बहुत सारे क्या हो गए, ऑर्गेनिज्म बरीड हो गए, मतलब दफन हो गए, दफन हो गए जाके। और बहुत सारे ऐसे डिजास्टर जब हुए थे पृथ्वी के ऊपर, चाहे वो बाढ़ आया हो, भूकंप आया हो, या फिर वॉल्केनो फटा हो, जैसे वो हुआ था उस समय, तो इतनी सारी घटनाएं के वजह से क्या बन गया, वो पूरा का पूरा जो ऑर्गेनिज्म थे वो जमीन के अंदर दफन हो गए। जो छोटे छोटे जानवर थे वो शायद बच गए, बिल में छुप के, कहीं नीचे छुप के बच गए, एंड शायद आगे जाके जिंदगी चली नहीं तो अर्थ के ऊपर पूरा लाइफ ही खत्म हो जाता, लेकिन लाइफ जिंदा रहा, ठीक है ना। हम लोग है क्यों है, क्योंकि उस टाइम पे कुछ जानवरों ने अपने आप को बचा लिया था, छोटे छोटे जानवर, कुछ प्लांट्स ने अपने आप को बचा लिया था, इसीलिए लाइफ कंटिन्यू हो पाई। इतने बड़े डिजास्टर के बाद भी अर्थ के ऊपर लाइफ कंटिन्यू हो पाई, नहीं तो सोचो अगर सब खत्म हो जाता तो आज हम इंसान नहीं होते अर्थ के ऊपर। तो ये बहुत बड़ी बात है। और वो जब हुआ ना, पूरे एनिमल्स बरीड हो गए, तो वो क्या बन गए दोस्तों, वो बन गए फॉसिल्स। फॉसिल्स मतलब क्या होता है, जैसे कि आ, कोई भी डेड बॉडी जब जमीन में गाड़ दो उसको, उसके सौ साल के बाद भी आपको वही जमीन पे जाके जब खुदाई करोगे तो आप उसके फॉसिल्स को देख पाओगे, उसके अवशेष बोलते हैं ना, रिमेन्स, उसके हड्डियां, कंकाल वगैरह आपको मिलेगा, that is nothing but the fossils. तो यही हुआ। तो साइंटिस्ट जब खोजते हैं, क्योंकि देखो आज के डेट में ना आप देखोगे तो आज के डेट के लगभग सालों से, मतलब सौ साल से, पचास सौ साल से जब भी डिस्कवरीज एंड इन्वेंशन हो रहे हैं तो साइंटिस्ट लोगों को बड़ा क्यूरियोसिटी होता है कि पहले क्या हुआ करता था, तो वो लोग कहीं ना कहीं खुदाई करते हैं या फिर बिना खुदाई किए भी कभी कभी कुछ चीजें मिल जाती है। तो जब साइंटिस्ट स्टडी कर रहे थे, ये फॉसिल्स जब उनको मिले, बहुत सारे अलग अलग टाइप के फॉसिल्स मिले, जब वो स्टडी कर रहे थे, आप देखो फॉसिल्स दिखता कैसे, ऐसा दिखता है, ये दिख रहा है, ये किसी बड़े डायनासोर का मुंडी जैसा दिख रहा है, और ये किसी पत्थर में क्या हो गया, मतलब उसके जो कंकाल होंगे वो मतलब मिट्टी में दबे होंगे, लेकिन वो मिट्टी धीरे धीरे क्या बन गया, हार्ड रॉक, रॉक बन गया, पत्थर बन गया, और उसी में वो फंसा है। तो आप साइंटिस्ट को जब मिला होगा तो वो लोग वो खोद खोद के पूरा निकालेंगे, उसका शेप लेंगे, कंप्यूटर में डालेंगे, थ्री डी प्रिंटिंग करेंगे या फिर जो भी करेंगे, तो उससे पता चलेगा कि हाँ वो ऐसे दिखते होंगे। और ये सब अप्रोक्सीमेशन होता है जो हम लोग को कार्टून्स में दिखाया जाता है ना कि डायनासोर ऐसा दिखते हैं, मूवीज में दिखाया जाता है कि डायनासोर ऐसे में दिखते होंगे, नाम भी रख दिया जाता है थरोसोरस, क्या क्या सोरस नाम रखते हैं ना, कॉमेंट में बताना, आप लोग देखते होंगे कार्टून तो आपको पता होगा। तो ऐसे बहुत सारे नाम रखे जाते हैं, लेकिन वो नाम जस्ट एक अप्रोक्सीमेशन है। हम लोग जैसे राहुल नाम मेरा रखा है, आपका कुछ और नाम रखा है, तो ये नाम किसी ने रखा है ना, तो वैसे साइंटिस्ट लोग ने नाम रखा है। रियल में उसके नाम क्या था हमको क्या मालूम, हमने नाम रखा है ना कि लायन को हम लोग लायन ही बोलेंगे, ये हमने नाम रखा हुआ है, शेर ही बोलेंगे उसको, शेर, ठीक है ना, ताकि हम लोग उसको आइडेंटिफाई कर पाए, उसीलिए ये लोग ने भी नाम रखा। फिर ये मिला, आप देखो ये एक मछली जैसा बड़ा मछली दिख रहा है, एकदम बड़ा, सोचो कितने बड़े बड़े मछली भी हुआ करते होंगे उस टाइम पे। आज के डेट में तो सिर्फ ब्लू व्हेल है एंड बाकी चीजें ये, लेकिन ब्लू व्हेल नहीं, अलग ही कुछ दिख रहा है। तो ऐसे मछलियां भी दबी पड़ी होंगी कहीं ना कहीं। तो ये सब फॉसिल जब मिले तो साइंटिस्ट लोग ने क्या किया, उसको स्टडी किया, एंड स्टडी करने के बाद उनको पता लगा कि ये ये टाइम पे ये जानवर हुआ करते रहेंगे। लेकिन उनको एग्जैक्टली कैसे पता चला होगा कि भाई आज से हजारों साल पहले या फिर आज से करोड़ों साल पहले ये जानवर हुआ करते होंगे, कैसे पता चला? तो उसके लिए भी एक टेक्निक है। तो जब वो स्टडी कर रहे थे तो एक टेक्निक होता है, जैसे सब, सबको एक चीज पता है कि कार्ब, कार्बन जो होता है, हम सब ह्यूमन बींग्स, प्लांट्स, एनिमल्स जितने भी है वो कार्बन को कंज्यूम करते हैं। हम लेते हैं ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, मतलब कार्बन कंजम्पशन कहीं ना कहीं होता है। प्लांट्स भी कार्बन को लेता है, तो कार्बन का इंटेक एक्सचेंज होता रहता है, मतलब एक्सचेंज ऑफ द कार्बन होता रहता है। तो जो भी प्लांट्स होते हैं चाहे एनिमल्स होते हैं वो कार्बन कंजम्पशन करते हैं। कब तक करेंगे? जब वो जिंदा है। जैसे कि मैं जिंदा हूं तो मेरा कार्बन एक्सचेंज चल रहा है, प्लांट्स का कार्बन एक्सचेंज चल रहा है जब तक वो जिंदा है। लेकिन मैं मर गया अगर फॉर एग्जांपल, तो कार्बन एक्सचेंज होगा क्या? नहीं होगा। मतलब कोई भी जानवर या फिर प्लांट्स स्टॉप कर जाता है, कार्बन कंजम्पशन करना स्टॉप कर जाता है आफ्टर द डेथ. डेथ के बाद वो उसका कंजम्पशन स्टॉप हो जाता है, उसके बाद उसका डीकेइंग प्रोसेस होने लगता है, मतलब सड़ने का प्रक्रिया। क्योंकि कार्बन कंजम्पशन स्टार्ट स्टॉप जब हो जाता है ना, क्योंकि कार्बन एक्सचेंज अगर होना बंद हो गया तो समझ जाना कि वो जो भी ऑर्गेनिज्म है वो डेथ हो चुका है और उसका डिकेइंग प्रोसेस यानी सड़ने वाला प्रोसेस शुरू हो जाता है। जैसे ही वो सड़ने वाला प्रोसेस शुरू हो जाता है तो वो सिर्फ सी फोर्टीन प्रोसेस उसमें होता है, that is carbon fourteen, carbon fourteen element उसके अंदर प्रेजेंट हो पाता है, वो प्रोसेस शुरू होता है। और जब भी कोई डेथ होता है प्लांट का या फिर एनिमल का, वो कैसे कैलकुलेट किया जाता है? By measuring the radioactive of C fourteen, क्योंकि उसमें से सी फोर्टीन निकलता है, कार्बन फोर्टीन एलिमेंट निकलेगा। तो कार्बन फोर्टीन या फिर रेशियो अगर मैं बात करूं कार्बन फोर्टीन से लेकर कार्बन ट्वेल्व तक का, सी फोर्टीन टू सी ट्वेल्व तक का जो रेशियो होता है वो अगर मेजर किया जाए तो उससे पता चलता है कि ये पर्टिकुलर जो फॉसिल है, ये पर्टिकुलर जो बॉडी है या फिर प्लांट्स का जो बॉडी है, ये कितने साल पुराना है, यानी कि ये बॉडी से पता चलता है। और इसी चीज को एक टेक्निक कहा जाता है जिसको कहते हैं कार्बन डेटिंग मेथड। आपने देखा होगा बहुत सारी मूवीज में, सीआईडी वगैरह में देखा होगा कि एक बहुत सालों के बाद बाद एक डेड बॉडी मिली, वो लोग देखते हैं कि भाई ये डेड बॉडी किसकी है, मेल है कि फीमेल है, पता लगाते हैं। फिर बोलते हैं वो उसके पास जाता है, वो डॉक्टर, क्या नाम है उसका मेरे को याद नहीं है, वो कमेंट में बताना मुझे। वो डॉक्टर के पास जाता है, बोलता है कि पता लगाओ कि ये बॉडी कितने साल पहले की होगी। तो वो कुछ कंप्यूटर पर टाइप करता है, कुछ ऐसा ऐसा करता है, चेक करता है, बोलता है हाँ ये बॉडी ना दो साल पुरानी है। तो उसको कैसे पता चला कि दो ही साल पुरानी है, इसकी एज क्या है, कैसे पता चला? That is nothing but the carbon dating method, जिसमें कार्बन फोर्टीन से लेकर कार्बन ट्वेल्व तक के जो एलिमेंट्स है, जो कार्बन के जो ये है एमिशन जो हो रहा है उसके द्वारा कैलकुलेट किया जाता है, मेजरमेंट किया जाता है, और इसी को कार्बन डेटिंग मेथड बोलते हैं। और ये याद रखना आप लोग। और इसी से it is use for determining the age of the fossil. कोई भी फॉसिल, कोई भी बॉडी, ये सबका हम बता सकते हैं एज। और ये एज अप्रोक्सीमेशन होता है, परफेक्ट नहीं होता है, अप्रोक्सीमेशन होता है, एक अंदाजा होता है, लेकिन कहीं ना कहीं एक्यूरेट भी होता है। तो इससे पता चल जाता है कि उस फॉसिल की, वो जो फॉसिल है उसकी एज कितनी रही होगी, या फिर वो कितने साल से पड़ा है वहां पे, कितना साल पुराना है, ये करोड़ों साल, लाखों साल, ये सब पता चल जाता है। क्लियर है? और यही सब चीज को हम लोग बोलते हैं पैलियोन्टोलॉजिकल एविडेंस। क्लियर हो गया होगा तो उम्मीद करता हूं कि आपको बहुत मजेदार तरीके से हमने एक्सप्लेन कर दिया है और आपको ये पैलियोन्टोलॉजिकल एविडेंस समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ जाते हैं, नेक्स्ट पे जाते हैं। तो अगला जो टॉपिक है हमारा बहुत मजेदार है, इसको भी देखना ध्यान से, ये बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग है। इसका नाम है दोस्तों कनेक्टिंग लिंक। अब कनेक्टिंग लिंक मतलब जैसे लिंक होती है ना, लिंक, उसको जोड़ना, कड़ी को जोड़ना, जैसे बोलते हैं ना एक कड़ी को दूसरे कड़ी से जोड़ते जाओ चेन बनता जाता है। उसी प्रकार जब हम लोग कोई भी लिंक को जोड़ने जाते हैं तो कहीं ना कहीं उनके बीच में कनेक्शंस पता चलता है, और यही प्लांट्स और एनिमल्स के बीच में कनेक्शंस हमें ये टॉपिक बताने वाला है। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं, कुछ ऐसे प्लांट्स होते हैं या फिर कुछ ऐसे जानवर होते हैं, कुछ एनिमल्स ऐसे होते हैं जो कहीं ना कहीं मॉर्फोलॉजिकली यानी बाहरी रूप से अगर आप देखोगे, मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर के हिसाब से जब देखोगे तो कहीं ना कहीं वो क्या दिखते हैं, सिमिलर दिखते हैं। जैसे हमने मॉर्फोलॉजिकल एविडेंस में पढ़ा था कि कहीं ना कहीं उनके बीच में सिमिलैरिटी होती है।
ठीक है, चलो जब सिमिलैरिटी होती है तो हम क्या बोल सकते हैं कि अगर वो दोनों कहीं ना कहीं सिमिलर है तो कहीं ना कहीं उनके बीच में लिंक होगा ना। जैसे हम लोग बोलते हैं कि मेरे फादर है, मैं हूं, मेरा भाई भी है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल कुछ लोग बोलते हैं कि आपके फादर, आपके भाई और आपका थोड़ा थोड़ा फेस हल्का हल्का मिलता है, आपकी नाक उस पर गई, आंख उस पर गई, हम लोग बोलते हैं। तो ये क्या है, कहीं ना कहीं somewhat the morphological characters of the same generation will be matching ना, समवॉट कैरेक्टर्स। मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूं कि हंड्रेड परसेंट मैच करेगा, हंड्रेड परसेंट होता तो सेम सेम हो जाते ना, ऐसा तो होता नहीं है। दुनिया में यार करोड़ों करोड़ों लोग हैं, लेकिन आज तक कोई भी इंसान ऐसा है क्या जिसकी शक्ल एकदम हंड्रेड परसेंट सेम हो? हुआ है क्या? सोचो यार, भगवान का क्रिएशन कैसा है, नेचर कैसा है, ये बायोलॉजी कैसा है। सोचो कि आज तक इतने करोड़ों करोड़ों इंसान आए गए, लेकिन आज तक किसी भी इंसान का शक्ल मैच नहीं होता है। हंड्रेड परसेंट की मैं बात कर रहा हूं, जुड़वा पिक्चर मत देख के आना, नहीं तो बोलोगे कि सर पिक्चर में होता है, वो बॉलीवुड है भाई, वो कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है। हमारे इसमें अगर मैं बात करूं अकॉर्डिंग टू साइंस ये पॉसिबल ही नहीं है। क्यों नहीं है? हंड्रेड परसेंट सेम ही नहीं हो सकता। लेकिन यहां पे जो मैं बता रहा हूं कि हम बता रहे हैं कि कुछ कैरेक्टर, मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूं कि सब कैरेक्टर, ये थोड़ा थोड़ा somewhat character, somewhat morphological characters will be same. तो हम इससे क्या बता सकते हैं कि कहीं ना कहीं उनके बीच में वो जो भी एनिमल्स रहेंगे या फिर जो भी ऑर्गेनिजम्स रहेंगे उनके बीच में कहीं ना कहीं एक लिंक होगा, तभी तो कुछ कुछ कैरेक्टर्स मैच हो रहे हैं, कुछ तो लिंक होगा, तो वो लिंक क्या है वो पहचानेंगे। तो सबसे पहले इसी चीज को हम लोग क्या बोलते हैं, कनेक्टिंग लिंक बोलते हैं। क्या बोलते हैं दोस्तों? इसी चीज को हम लोग बोलते हैं कनेक्टिंग लिंक। अब एग्जाम्पल से स्टडी करते हैं, आपको समझ में आ जाएगा। सबसे पहले एग्जाम्पल ले रहा हूं मैं पेरिपेटस। पेरिपेटस किधर है? देखो ये वाला डायग्राम देखो, ये है पेरिपेटस। अब पेरिपेटस क्या है, दिखने में अगर आप देखोगे तो इसके बहुत सारे पैर है, दिख रहे हैं बहुत सारे पैर है, ये बोलते हैं ना वो क्या कनखजूरा टाइप का, वैसे टाइप का ये जानवर है, ठीक है। तो ये पेरिपेटस का आप देखोगे तो लेग्स है। अब लेग्स कौन से कैटेगरी के ऑर्गेनिज्म में होता है? वो होता है दोस्तों किसमें होता है, कौन बताएगा? एनालिडा में। अगर आप देखोगे तो parapodia like organs, parapodia like organs है बहुत सारे, ठीक है। एनालिडा जो होता है ना, किंग फाइलम एनालिडा, अगर आपने नहीं पढ़ा है तो आपको एक टॉपिक आएगा, चैप्टर नंबर फाइव या सिक्स है, क्लासिफिकेशन ऑफ एनिमल्स या फिर किंगडम एनिमलिया करके एक चैप्टर होगा, आपको देखना। तो आप जब पढ़ोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। लेकिन एनालिडा मतलब जिसमें अर्थवर्म भी आ जाता है, ऐसे कुछ कैरेक्टर्स के एनिमल्स के ग्रुप होता है। तो वो ग्रुप में अगर आप देखोगे तो एनालिडा एक ऐसा फाइलम है, एक ऐसा कैटेगरी है एनिमल्स का, एक ऐसे जानवर का कैटेगरी है जिसमें पैरापोडिया जैसे ऑर्गन होते हैं, जैसे ये लेग्स है इसके पास। और वही दूसरा एक और कैरेक्टरिस्टिक्स है उसके अंदर कि ये ट्रेकियल रेस्पिरेशन करता है, यानी डायरेक्ट ऑक्सीजन लेता है हवा में, मतलब उसके पास ट्रेकिया होगा, रेस्पिरेशन डायरेक्ट हो रहा है उसका। तो ट्रेकियल रेस्पिरेशन कौन करता है एक्चुअल में? आर्थ्रोपोडा लोग करते हैं। इंसेक्ट का कैटेगरी को हम लोग आर्थ्रोपोडा बोलते हैं। यानी कि कहीं ना कहीं ये अकेले जानवर के अंदर, ये आ, ये ना क्या नाम है इसका, पेरिपेटस के अंदर कुछ कैरेक्टर्स एनालिडा के हैं, कुछ कैरेक्टर्स आर्थ्रोपोडा के हैं। तो हम क्या बोल सकते हैं कि कहीं ना कहीं इन दोनों फाइलम के कैटेगरी वाले जानवर का कहीं ना कहीं आपस में कुछ जुड़ाव है, कुछ ना कुछ लिंक है। तो इसीलिए कहते हैं that it it shows that there is a connecting link between the Annelida and Arthropoda. मतलब ये जो एनालिडा होंगे और आर्थ्रोपोडा होंगे, इनके पूर्वज कहीं ना कहीं थोड़े सेम हो सकते हैं और इनके बीच में कहीं ना कहीं क्या है, एक लिंक जुड़ा होगा, तभी तो ये लोग थोड़े बहुत सिमिलर कैरेक्टर्स को परस्यू कर रहे हैं। जैसे कैट होती है, बिल्ली, और टाइगर होता है, इन दोनों दिखने में आप देखोगे तो एक छोटा, आप टाइगर ले लो, एकदम छोटा कर दो उसको तो वो कैट जैसी दिखेगी, ठीक है ना। लेकिन टाइगर बड़ा हो गया तो कहीं ना कहीं कैट और टाइगर में भी कहीं सिमिलैरिटीज है, कैट और लॉयन में भी कहीं ना कहीं सिमिलैरिटीज है। आप वुल्फ ले लो, डॉग ले लो, उनके बीच में कहीं ना कहीं सिमिलैरिटी दिखती है। तो ऐसे कई सारे प्रकार के जानवर आपको देखने मिल जाएंगी जिनके अंदर कुछ ना कुछ सिमिलैरिटीज मिलेंगी। इससे यह पता चलेगा कि कहीं ना कहीं उनका क्या होगा, एंसेस्टर कॉमन होगा, दूसरा कहीं ना कहीं इनके बीच में कुछ कड़ी, कुछ लिंक जो है वो आपस में जुड़ा हुआ है, कुछ तो उनका पूर्वज का रहेगा। एक और एग्जाम्पल है लंग फिश। लंग फिश आप देखो इस प्रकार की फिश है। लंग फिश क्यों कहते हैं? क्योंकि ये रेस्पिरेशन कर सकता है। सोचो कोई फिश रेस्पिरेशन कर पाती है क्या नहीं? सांस नहीं ले पाती है कोई फिश, वो ऑक्सीजन डायरेक्ट गिल्स के थ्रू एब्जॉर्ब करती है पानी में मछलियां। लेकिन ये भाई क्या कर रहे हैं, ये जो मछली है ये भाई साहब क्या कर रही है, ये डायरेक्ट लंग से ऑक्सीजन ले रही है, because it is a lung fish. और दूसरा, ठीक है, फिश होने के बावजूद ये रेस्पिरेशन कर पा रही है, मतलब कहीं ना कहीं ये क्या बता रही है, फिश और एम्फीबियंस के जैसा ये बिहेव कर रही है, तो कहीं ना कहीं ये कनेक्टिंग लिंक हो रहा है, ठीक है। तीसरा एक और एग्जांपल है डक बिल्ड प्लेटिपस। ये तीसरे भाई साहब, ये डक बिल्ड प्लेटिपस जो होते हैं ना, ये ना एग्स देते हैं, अंडे देते हैं। मतलब बच्चे जब पैदा होते हैं ना तो अंडे के फॉर्म में आते हैं सबसे पहले, जैसे मुर्गी का अंडा निकलता है उसी प्रकार इनका अंडा निकलता है, उसके बाद उसमें से बाहर आ जाएंगे यंग वंस। तो ये रेप्टाइल्स का कैटेगरी होता है, रेप्टाइल्स वाले लोग ऐसे ही देते हैं, ठीक है, अंडा देते हैं। लेकिन इन भाई साहब का एक और कैरेक्टरिस्टिक्स है कि ये मेमोरी ग्लैंड भी है इनके पास, मतलब अपने बच्चों को दूध भी पिला सकते हैं। तो आप एक चीज याद रखना कि कभी भी जो अंडे देने वाले जो जीव होते हैं ना, उनके पास मेमोरी ग्लैंड नहीं होता, वो दूध नहीं पिला सकते बच्चों को। जैसे आप देखोगे तो गाय हो गए, भैंस हो गए, ये गाय भैंस जो काउ बफेलोस होते हैं वो दूध दे सकते हैं, मतलब उनके पास मेमोरी ग्लैंड है जिसमें से दूध बाहर आता है, मेमोरी ग्लैंड बोलते हैं उसको। तो वो मेमोरी ग्लैंड है उनके पास, लेकिन वो अंडा देते हैं कि नहीं, डायरेक्ट यंग वन आते हैं। ह्यूमन बींग्स भी देखो, ह्यूमन बींग्स के फीमेल्स के पास मेमोरी ग्लैंड होता है तो डायरेक्ट यंग वंस आते हैं। रिप्रोडक्शन जब होता है उनका, बर्थ जब होता है बच्चों का, तो डायरेक्ट आते हैं, अंडे के फॉर्म में नहीं आते। मतलब इससे एक चीज क्या पता चला कि जो ओवीपैरस होते हैं, यानी जो अंडे देने वाले जीव होते हैं, उनके पास मेमोरी ग्लैंड नहीं होता है, और जो विविपैरस होते हैं, जो डायरेक्ट यंग वन को देते हैं, उनके पास अंडे देने का कैपेबिलिटी नहीं होता है। लेकिन यहां पे क्या हो रहा है, यहां पे ये एक ऐसा जानवर है जो कि अंडे भी दे रहा है और उसके पास मेमोरी ग्लैंड भी है, मतलब कहीं ना कहीं इन भाई साहब का क्या है, एक लिंक है रेप्टाइल्स के बीच में, रेप्टाइल्स के बीच में और मैमल्स के बीच में कहीं ना कहीं इसका एक लिंक होगा पहले के जमाने में, मतलब अर्लियर टाइम्स में इनके कॉमन एंसेस्टर्स में। तो इसीलिए पता चलता है कि ये क्या है, कहीं ना कहीं आपस में जुड़े हुए हैं, इसका क्या है, कनेक्टिंग लिंक है। क्लियर है, समझ में आ गया? तो ये कुछ एविडेंस हमें बताता है कि किस प्रकार इवोल्यूशन हुआ, ये हमारा कुछ क्या बताता है, एविडेंस बताता है, सबूत बताता है। ठीक है, क्लियर है, समझ में आ गया। तो ये था हमारा पांचवा, और चलते हैं आखिरी टॉपिक के ऊपर आज के, जिसका नाम क्या है दोस्तों, एम्ब्रियोलॉजिकल एविडेंस। ये है क्या? अब देखो एम्ब्रियोलॉजिकल एविडेंस क्या है, study of embryo and its development stages. अगर कोई एम्ब्रियो, एम्ब्रियो का मतलब क्या होता है, जैसे मैंने आपको बताया था कि जब भी कोई मेल, ठीक है, और फीमेल जब आपस में जुड़ते हैं, मतलब जब इनका रिप्रोडक्शन होता है, मेल के गैमेट्स और फीमेल के गैमेट्स जब होते हैं, तो सबसे पहले क्या होता है, फर्टिलाइजेशन होता है। फर्टिलाइजेशन के बाद जाइगोट फॉर्म होता है, एंड जाइगोट के कुछ डेवलपमेंट स्टेजेस के बाद वो क्या बनता है, एम्ब्रियो बनता है। ठीक है, तो एम्ब्रियो, ये फर्स्ट स्टेज एम्ब्रियो का, ये ये सेकंड स्टेज और ये थर्ड स्टेज। ठीक है, अब फर्स्ट स्टेज में आप देखोगे तो जो हमारा जो एविडेंस कह रहा है, एम्ब्रियोलॉजिकल एविडेंस जो कह रहा है, ये क्या कह रहा है कि अगर हम लोग फर्स्ट स्टेज का एम्ब्रियो का देखेंगे तो ऑलमोस्ट अगर आप देखोगे जितने भी ये प्रकार के जानवर है, पहला है फिश है, सैलामेंडर है, फिश सैलामेंडर, टॉर्टोइज है, चिकन है, फिर पिग है, काउ है, रैबिट है और मैन है। ये इतने सारे कैटेगरी के एनिमल्स का मैंने एम्ब्रियो लिया हुआ है पहले स्टेज का। तो पहले स्टेज में आप देखोगे तो आप आइडेंटिफाई नहीं कर पाओगे देख के कि कौन आदमी है इसमें, कौन कछुआ है, कौन पिग है, कौन सैलामेंडर है। आप देख के बताओ इसमें से, बाकी को भूल जाओ, इसको देख के बताओ, खाली नहीं बता सकते। तो इससे क्या पता चला कि इनिशियल स्टेज यानी कि जो फर्स्ट स्टेज होता है, अर्लियर स्टेज होता है, इसमें all the embryo shows the major similarities, उनके बीच में क्या होती है, बहुत ज्यादा सिमिलैरिटीज होती है। इससे क्या पता चलता है कि कहीं ना कहीं इनके भी जो पूर्वज रहे होंगे इनके बीच में भी कुछ लिंक जुड़ा है, कुछ कॉमन एंसेस्टर जुड़े हुए, और ये जब इवॉल्व होते गए, अब देखो ये इवॉल्व होगा ऐसा बना, ये इवॉल्व होगा ऐसा बना, ये इवॉल्व होगा ऐसा, ये होगा, लेकिन जब तीसरे स्टेज में आ गए तो आप इजीली आइडेंटिफाई कर पाओगे कि कौन क्या बन रहा है, ये फिश बन रहा है, सैलामेंडर बन रहा है, टॉर्टोइज बन रहा है, चिकन बन रहा है। तो इस प्रकार से ये सब चीज क्या होती जा रही है दोस्तों, इवॉल्व होती जा रही है, और यही सिमिलरिटी शो करता है that is these animal must have the common origin, मतलब कहीं ना कहीं इनका एक कॉमन ओरिजिन हुआ रहेगा। और यही एक सबूत तो है ना, यही तो एक सबूत है जो हमें बताता है that is the evolution हुआ है, हम डायरेक्ट आ नहीं गए हैं ह्यूमन बीइंग, इसका भी एक इवोल्यूशन हुआ होगा। क्लियर है, समझ में आ गया? तो बस यही था दोस्तों हमारा आज का टॉपिक। जितने भी टाइप के एविडेंसेस थे वो सभी एक्सप्लेन कर दिया है। तो इस चैप्टर का ऑलमोस्ट 50% पार्ट कंप्लीट हो चुका है। अब बचा टॉपिक्स है हमारा डार्विन थियरी है, लमार्किज्म है, बहुत सारी ऐसी ऐसी चीजें बहुत मजेदार है, वो हम लोग पढ़ेंगे हमारे अगले लेक्चर में। तो आज के लिए ये वीडियो इतना ही मैं स्टॉप करता हूं और उम्मीद करता हूं कि आपको आज हमारा वीडियो देख के काफी ज्यादा एक्साइटमेंट और काफी ज्यादा मजा आया होगा। तो आज के लिए इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा है प्लीज हमें कॉमेंट करके जरूर से बताना। वीडियो पसंद आया है, अच्छा लगा है दोस्तों, तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर करना। जो हमारा सपना है यार फटाफट से 1 मिलियन कंप्लीट करने का, तो प्लीज इस सपने में आज हमारा योगदान आप कर सकते हो अपने दोस्तों के साथ शेयर करके, और उनको भी बोलो आगे शेयर करने के लिए, ठीक है। और फटाफट से हमारे चैनल पे अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लो यार, फटाफट से इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बाजू में बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.